आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आज के दिन व्रत और त्योहाद के अगर हम भात करें तो आज वट सावित्री व्रत प्रावन हो रहा हूँ आज के दिन शादी शुदा महिलाएं अपने पती की स्वस्त और मंगल आयू के लिए और अपने बच्चों की स्वस्त और प्रसन्ता के लिए वट सावित्री व्रत प्रारम करती है वट सावित्री व्रत के दिन सभी महिलाएं वट व्रक्ष की पूजा करती है और अपने पती की लंबी आयू के लिए कामना करती है आज के दिन सरवार्त सिद्धी योग भी है जो की सुर्य देसे प्रारंब होकर पूरे दिन और रात रहेगा आज मास शिपरात्री का प्रत भी है आज भगवान विश्णू और भगवान शिप दोनों के मंत्र जाप करने से जीवन में आने वाले सभी कस्टों का निवारन होता है बगवान विश्णू और बगवान शिव सभी का मंगल करें सभी को स्वस्त रखें सभी के जीवन में परेशानियों से मुक्ति दिलाएं इसी कामना के साथ हम शुरू करते हैं 8 जून 2021 का पंचा वान वंगल वान विक्रम संवत 2078 शक्स संवत 1943 माह जेस्ट माह पक्ष क्रश्न पक्ष तिथी त्रयोदशी तिथी 211 बच कर 24 मिनट तक रहेगी उसके बाद चतुरदशी तिथी प्रारम हो जाएगी नक्षत्र क्रतिका नक्षत्र योग सुकर्मा योग जोकी अत्यंत शुभ योग माना गया है करण वनिच करण जोकी ग्यारा बच कर 24 मिनट तक रहेगा उसके बाद विस्टी करण प्रारम हो जाएगा यानि भद्रा प्रारम हो जाएगी आये बात करते हैं सूर्य और चंद्र से संबंदित गर्णा होगी सूर्य दे प्रातह पांच बच कर 29 मिनट चंद्र राशी के अगर हम बात करें तो दोपैर 12 बच कर 23 मिनट तक चंद्र देव मेश राशी में रहेंगे उसके बाद वे अपने उच्च की राशी व्रश राशी से बोचर करेंगे बात करते हैं शुब समय की सबसे पहले ब्रह्म मुहूर्थ ब्रह्म मुहूर्थ तीन बच कर 27 मिनट से और सुबह 4 बच कर 46 मिनट तक रहेंगा ब्रह्म मुहूर्थ में हम अपने इस्ट देव की आरादना और उनका मंत्रुजा अवश्य कर सकते हैं बात करते हैं अभिजित मूर्थ की, यानि कोई भी शुबकार अगर हम शुरू करना चाते हैं और हमें शुब चौगडिया नहीं मिल रहा है, तो हम अभिजित मूर्थ में अपना शुबकार शुरू कर सकते हैं। चौगडिया यूकि एक सामान ने समय है, आठ बचकर पच्पन मिनट से, दस बचकर अरतीस मिनट तक रहेगा। चरके बाद लाब का चौगडिया दस बचकर अरतीस मिनट से, बारा बचकर अक्शा समय माना गया। चौगडिया दस बचकर अरतीस मिनट तक रहेगा। गुलिककाल की बात करें, दुपएर बारा बजे से लिखार एक पचकर अरतीस मिनट तक रहने वाला है। रहुकाल और गुलिककाल दोनों अत्यांत अशुब समय माने गए हैं। किसी भी शुबकारे को हमें रहुकाल और गुलिककाल में शुरूर नहीं करना चाहिए। और किसी भी शुब समय में इन दौनों में को समय भी नहीं करना चाहिए। बात करते हैं दिशाशूल के याज किस दिशा में यात्रा नहीं करने चाहिए तो आज उत्तर दिशा में यात्रा नहीं करने चाहिए फिर भी अगर आप यात्रा कर रहे हैं तो आज दिशाशूल का परियार अवश्य कर लें आज का परियार है यात्रा से पहले आप गुड़ राशियां शुब हैं वे हैं मेश, मिधन, कर्क, तुला, व्रश्चिक, और कुम , बहुर 12 बजकर 23 मिनट के बाद जो राशियां शुब हैं वे रेवाथ कर्क, सिंग, व्रश्चिक, धनूँ, और में आई बात करते हैं आज जो भी जातक जन्मे लेंगे उनके नाम आक्षर उनका पाया और उनकी राशी की तो आज जो भी जातक जन्मे लेंगे उनके नाम आक्षर है ए और उ जिसमें जो है वो मेश राशी के अंतरगत आता है ए और उ व्रश राशी के अंतरगत आते है जन्म पाये की बात करें तो इनका सभी का स्वर्ण का जन्म पाया है धन्यवाद अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगे आप इसे लाइक करें और हमारे खुछ जिबन राशिफल के यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करें धन्यवाद